दही के कबाब बनाने के लिए में चाहिए 300 ग्राम टंगा दही, चार बड़ी चम्मच बेसन, आधा कप कटा प्याज, एक छोटी चम्मच हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच इलाइची पाउडर, एक छोटी चम्मच भुना जीरा, दो बड़ी चम्मच कॉन फ्लार, 100 मिली लीट गी और नमक स्वाद के अनुसार, चली बनाना शुरू कर रहे हैं, सबसे पहले 300 ग्राम दही से हम कबाब शुरू कर रहे हैं, देगे ये तंगावा हंकर्ज, तंगावा दही है, इसमें मिलाएंगे दो बड़े चम्मच, एक बारी कटाव प्याज, बेसन, बारी कटीवी ग प्रचली प्रचली कुछ भी ऐसा नही ए, इस कबाब के खासिए भाष्य है, हम धेहां प्रदय कबाब करें तो प्रछें के ते हम उंगे तिसे हम एक ब्रद्ध पैंगे नहीं अग्ड प्रदी उंगे तो पानी नहीं ठोड़ेगी ये अब देखिए, बिलकुल हम उन्ही त तक पकाने जब तक तक इसमें यह तेल नहीं छोड़ दोता अब यह साइच पेल चोला शुरू कर दिये अब इसको हम पैंसे अठाकिक ठंदा करेंगे मिक्षर को Okay. जब यह मिक्स्र थंडा हो जाएगा, इसकी हम टिकियं मनाएगे. अब यह हमारा मिक्स्र था. जी. टाइट भी हो गया. और थंडा भी हो गया. तो थंडा होने की साथ जो इसमें पकड़ ही है. आप इसे हमने टिकी में शेप करना हो हल्का सा कॉन फ्लाफ करें यह ढ़्म करें अब बहुत जेंटली गोल्ड शेफ देते हुए अब एक पैन में मीडियम हीट पर हम ठोड़ा घी डालते हैं we using desi ghee here we can use any other ghee any oil if you're healthy you can use olive oil as well if you're help-conscient you can use olive oil as well आपकाएंगे तो टाइम लग दिमिया चुका है जतना जो भी मिक्सचर है तो जाए जटन करते हुए अब देखे हैं है है अब देखे हैं है है जटने करने में ही टिक दफ रही है तो बिलकु यह यह जाए तो गोल्डन ब्राउन तक पकाना है अब ही हमाइटी की दोने तरह से पक चुकी है जी और इसको केरफुली घी को वही पर रोकते हुए तो एल्थ कॉंशन लोगों के लिए है जी प्रेट निकाल लेते हैं यू जी निकाल लेते हैं यू जी तो टिश्यू पेपर और अल अलसो ना यह तो डब आपका एक्स्ट्र अच्छा वह दो के तो तो मैंने मिया शेट जाय विर्ट वैसे वनाई दो मैंने मिया शेट विर्ट बिल्कुल मैं रहाए है okay okay now i'm about to try this one looks nice and soft and i know you guys are jealous hmm very nice khatta hai soft hai chat pata hai amazing you should definitely try it तो ट्राइ कीज़े इसे लेकिन उससे बहले देख लीज़े किसमें कितनी कैलोरीज नहीं होगर कोई भी स्टेप मिस हो गया हो तो नूट कीज़े इसका चिटपत सारी कैलो दही की कबाब बनाने के लिए दही में हरी मिर्श, बेसन, प्याज, इलाइची पाउडर, भुनाजीरा और नमक मिलाकर धीमी आज़ पर पकाएं थंडा करके इस मिक्स्चर की टिकियां तयार करें टिकियों पर कॉन फ्रार लगाकर घी में पकाएं पुदीने की चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्फ करें